हेलो एवरीवन, मैं jugal sharma rajasthan GK के क्वेश्चंस आपसे इस वीडियो में डिस्कस करूंगा। राजस्थान जेई और पटवारी के लिए इम्पोर्टेंट हैं। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, बेल आइकन को ज़रूर दबाएं जिससे कि और भी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। पहला क्वेश्चन है, शीतला माता का मुख्य मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो आपको पता होना चाहिए जो शीतला माता का मंदिर है वो चाकसू के चाकसू में स्थित है। जो चाकसू कहाँ पर है? चाकसू जयपुर में है। ठीक है, तो जयपुर में चाकसू नामक जगह पर शीतला माता का मंदिर है, जहाँ पर शीतला अष्टमी को, चैत्र अष्टमी को शीतला अष्टमी जिसे बोला जाता है, यहाँ पर प्रतिवर्ष मेला भरता है। जो शीतला माता होता है होती हैं उन्हें बच्चों की देवी बोला जाता है और कुम्हार इनकी पूजा करते हैं, इनका पुजारी कुम्हार होता है। ठीक, अगला क्वेश्चन है, चूलगिरी जैन मंदिर कहाँ स्थित है? तो करेक्ट आंसर है इसका जयपुर में। चूलगिरी जैन मंदिर जयपुर में है। इसके अलावा जयपुर में पद्मनाभ मंदिर भी है, पद्मनाभ ये भी जैन मंदिर है एक। ठीक है, आमेर स्थित अकबरी मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? तो करेक्ट आंसर है इसका राजा भारमल ने। राजा भारमल ने पंद्रह सौ उनहत्तर में आमेर में अकबरी मस्जिद का निर्माण करवाया था। सेकंड ऑप्शन राजा भारमल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन है, जयपुर स्थित भगवान बृहस्पति के मंदिर में बृहस्पति भगवान की प्रतिमा कितने फीट ऊंची है? तो करेक्ट आंसर है इसका सवा पाँच फीट ऊंची प्रतिमा है जयपुर में भगवान बृहस्पति के मंदिर में। देश का यह प्रथम बृहस्पति मंदिर जो कि उज्जैन में है, जयपुर में है, राजस्थान का प्रथम बृहस्पति मंदिर है। बृहस्पति मंदिर की सवा पाँच फीट ऊंची प्रतिमा यहाँ पर स्थापित है। अगला क्वेश्चन है, खंगारातों की कुल देवी ज्वाला माता का मंदिर जयपुर में कहाँ स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये पूछा जाता है। ज्वाला माता, ठीक है, ये खंगारातों की कुलदेवी थी, इनका मंदिर है जोबनेर में, जोबनेर स्थित ज्वाला माता का मंदिर। निम्न में से कौन सा असुमेलित है? इनमें से असुमेलित कौन सा है? हवा महल, यह महल राजपूत वास्तुकला एवं मुगल वास्तुकला का सुंदर समन्वय है, ये सही आंसर है। जल महल, मानसागर झील में स्थित जल महल का निर्माण सवाई जयसिंह ने करवाया था। सवाई प्रताप सिंह ने इन महलों को आधुनिक रूप दिया, ये भी सही है। सिटी पैलेस का जो वास्तुकार था वो याकूब था। कौन था? याकूब, ये भी करेक्ट है। सिटी पैलेस का वास्तुकार याकूब था। तीनों ऑप्शन अब तक करेक्ट हैं। इसके बाद है मुबारक महल। सन 1880 में निर्मित इस महल में मुगल, यूरोपीय तथा राजपूत स्थापत्य कला का अद्भुत समन्वय है, ये गलत है। जो मुबारक महल है वो सन 1900 में रियासत के मेहमानों को ठहराने के लिए निर्माण इसका किया गया था।
अगला क्वेश्चन है, गौड़ीय संप्रदाय के गोविंद देव जी मंदिर का निर्माण किसने व कहाँ करवाया था? गोविंद देव जी का मंदिर फेमस है जयपुर में। इसका निर्माण सवाई जयसिंह ने करवाया था और जय निवास बाग में करवाया था। जय निवास बाग में सवाई जयसिंह ने, सवाई जयसिंह ने गोविंद देव जी के मंदिर का निर्माण करवाया था। ये जो मंदिर है ये गौड़ीय संप्रदाय का प्रमुख केंद्र है। राजस्थान में किस जिले में कलयुग के अवतार कल्कि भगवान का ऐतिहासिक विष्णु मंदिर है? तो करेक्ट आंसर है इसका जयपुर। जयपुर में संसार का पहला कल्कि मंदिर है जो कि कलयुग के भगवान माने जाते हैं। चांदी के दो बड़े कलश गंगा जली जो दुनिया के चांदी के सबसे बड़े बर्तनों के रूप में Guinness book of world record में शामिल हैं, जयपुर के किस महल में है? तो जयपुर के जो सिटी पैलेस है, सिटी पैलेस महल, वहां पर चांदी के दो सबसे बड़े बर्तन हैं दुनिया के, ठीक है। महाराजा माधो सिंह द्वितीय पवित्र गंगा जल इसमें भरकर लाए थे सम्राट एडवर्म सप्तम के राज्याभिषेक समारोह में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा, जय निवास उद्यान राजस्थान के किस जिले में स्थित है? जय निवास उद्यान ये जयपुर में स्थित है, जय सिंह के नाम पर है, नाम से ही पता चल रहा होगा। सवाई जयसिंह ने बनवाया था ये, और चंद्र महल के सामने ये स्थित है। सात बहनों का मंदिर जयपुर के किस महल में स्थित है? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है, ठीक है। तो सात बहनों का मंदिर स्थित है जयपुर के सामोद महल में। जयपुर के सामोद महल में सात बहनों का मंदिर स्थित है। हवा महल का निर्माण किसने और कब करवाया था? तो हवा महल का निर्माण करवाया था सवाई प्रताप सिंह ने। ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है अक्सर और आप गलत कराते हो, ठीक है। तो हवा महल का निर्माण सवाई प्रताप सिंह ने करवाया था और सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में करवाया था। अगला क्वेश्चन है, जयपुर का हवा महल कितनी मंजिला इमारत है? तो करेक्ट आंसर है इसका पांच मंजिला इमारत है, जिनके नाम देख लीजिए आप। पहला शरद मंदिर, रतन मंदिर, विचित्र मंदिर, प्रकाश मंदिर और हवा मंदिर। ये पांच मंजिल हैं हवा महल की, जिसका निर्माण प्रताप सिंह ने करवाया था सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में। शरद मंदिर, रतन मंदिर, विचित्र मंदिर, प्रकाश मंदिर और हवा मंदिर, ये नाम है उन पांच मंजिलों के। हवा महल के वास्तुविद कौन थे? तो हवा महल के वास्तुविद थे लालचंद उस्ता। लालचंद उस्ता, उस्ता उस्ता नाम से आपको याद आ रहा होगा उस्ता कला, जो कि बीकानेर में फेमस है और ऊँटों पर जो चित्रकारी की जाती है वो उस्ता कला है, ठीक है। तो लालचंद उस्ता वास्तुकार थे हवा महल के, ये भी आपको याद रखना है।
जयपुर का जल महल किस झील में स्थित है? तो जयपुर का जल महल मानसागर झील में स्थित है और मानसिंह ने इसकी स्थापना करवाई थी। अतिथियों के स्वागत सत्कार हेतु निर्मित मुबारक महल कहाँ स्थित है? तो मुबारक महल जयपुर में स्थित है। ये 1900 में निर्मित किया गया था। 1900 सन में मुबारक महल जयपुर में निर्मित किया गया था। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को जरूर दबाएं।